नमस्कार, SBT news में आपका स्वागत है। पेश है 7 सितंबर गुरुवार सुबह 11:15 बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। गृह मंत्री अमित शाह और कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने बुधवार को पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात की। रामनाथ कोविंद एक देश एक चुनाव के लिए बनाई गई कमेटी के अध्यक्ष हैं। अमित शाह इस कमेटी के सदस्य हैं और अर्जुन राम मेघवाल स्पेशल मेंबर हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इसे शिष्टाचार मुलाकात बताया है। उनके मुताबिक ये मीटिंग लगभग 1 घंटे तक चली। मीडिया रिपोर्ट में बुधवार सुबह एक देश एक चुनाव की कमेटी की मीटिंग होने के बाद कही जा रही थी। शाम को स्पष्ट हुआ कि ये कमेटी के 3 सदस्यों की शिष्टाचार मुलाकात थी। सूत्रों के मुताबिक कमेटी की पहली मीटिंग के लिए तारीख और जगह फाइनल की जा रही है। ये मीटिंग हाइब्रिड मोड में भी हो सकती है। कानून मंत्रालय पैनल के लिए अधिकारी भी नियुक्त कर रहा है जो कमेटी के सदस्यों की मदद करेंगे। राजस्थान में उद्योगों की स्थापना एवं संचालन के लिए राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल द्वारा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की संकल्पना को साकार करने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं ताकि उद्योगों में सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को प्रोत्साहित किया जा सके। साथ ही राज्य में उद्यमियों के साथ एक बेहतर निवेश भी आकर्षित हो सके। राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल के अध्यक्ष शिखर अग्रवाल ने बताया कि उद्योगों के सुलभ संचालन के लिए RSPCB ने ग्रीन चैनल प्रणाली की शुरुआत की है। उन्होंने बताया कि ग्रीन चैनल प्रणाली के एक अनुपालन आधारित फास्ट ट्रैक क्लियरेंस तंत्र होगी, जिसके माध्यम से पूर्व में लगने वाले 120 दिन की जगह अब 7 दिन के अंदर उद्योगों के संचालन समिति का नवीनीकरण किया जा सकेगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot ने दावा किया है कि राज्य में कांग्रेस सरकार ने एक से बढ़कर एक ऐतिहासिक एवं लोक कल्याणकारी योजनाएं लाकर सुशासन दिया है। इस बार कांग्रेस की सरकार रिपीट होगी। गहलोत बुधवार को भीलवाड़ा के गुलाबपुरा में किसान सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि भाजपा की 4 यात्राएं निकल रही है और इनमें इसके बड़े बड़े नेता आ रहे हैं, लेकिन यात्रा फ्लॉप हो रही है, लोग सब देख रहे हैं। प्रदेश में कांग्रेस सरकार ने बेहतरीन काम किया है। महामारी के समय भी बेहतरीन काम करने पर राज्य का भीलवाड़ा दुनिया में एक मॉडल के रूप में सामने आया। राजस्थान में भीलवाड़ा जिले के गुलाबपुरा में किसान सम्मेलन को संबोधित करते समय झमाझम बारिश के बीच कांग्रेस पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, राजस्थान देश का सबसे बड़ा राज्य और शौर्य के लिए जाना जाता है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि प्रदेश की जनता कांग्रेस को दोबारा चुनेगी। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि लाल डायरी को दिखाकर डरा रहे हैं, लाल डायरी में कुछ नहीं है, भाजपा अपने पास उसे रखे रहे। चंद्रयान 3 की सफल लैंडिंग के बाद कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी इसरो के चेयरमैन एस सोमनाथ को 2021-22 गोयल शांति पुरस्कार से सम्मानित करेगी। यूनिवर्सिटी की गोयल पुरस्कार समिति ने अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में योगदान के लिए इसरो के अध्यक्ष एवं प्रसिद्ध इंजीनियर एस सोमनाथ को सम्मानित करने का निर्णय लिया है। इसरो चेयरमैन ने KU द्वारा अक्टूबर माह में आयोजित किए जाने वाले समारोह में गोयल अवार्ड प्राप्त करने की सहमति भी दी है।
पाली कोतवाली थाने में कलेक्ट्रेट के रीडर की ओर से जिला कलेक्टर के फर्जी हस्ताक्षर कर कूट रचित दस्तावेज तैयार करने का मामला सामने आया है। न्यायिक मामले की फाइल पर जिला कलेक्टर के फर्जी हस्ताक्षर का खुलासा होने पर कलेक्ट्रेट में कार्यरत सहायक प्रशासनिक अधिकारी मूल सिंह भाटी को निलंबित कर दिया गया है। जांच रामदेव चौकी प्रभारी SI Sahdev Bhati कर रहे हैं। भाजपा ने अभी तक राजस्थान में अपना सीएम फेस घोषित नहीं किया है। पार्टी इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर ही विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। इसी बीच केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने बयान दिया है कि मुख्यमंत्री बनने के सवाल पर उन्होंने कहा कि मैं कई बार इस बात को स्पष्ट कर चुका हूं कि मैं कतई मुख्यमंत्री पद की रेस में नहीं हूं। मैं जिस विचार परिवार से आता हूँ वहाँ पर व्यक्ति किस दायित्व के साथ और किस क्षेत्र में काम करेगा ये भी हम खुद तय नहीं करते। उन्होंने कहा कि छात्र संघ की राजनीति करने के बाद जहां सब लोग अपनी राजनीति सरजमीन को तलाश करते हैं, मैं उसे समय सीमावर्ती क्षेत्र पर 20 साल तक काम कर रहा था। मैंने भारतीय जनता पार्टी का दफ्तर नहीं देखा था। राजधानी जयपुर में कृष्ण जन्मोत्सव गुरुवार को धूमधाम से मनाया जाएगा। कान्हा के आने की खुशी में आराध्य देव गोविंद देव जी मंदिर नंदगांव बना हुआ है। बधाई के बैनर, बांद्रवाल और झंडों से मंदिर पूरी तरह से सजा हुआ है। मंदिर परिसर ही नहीं बल्कि सभी मुख्य बाजारों को भी जन्माष्टमी के मौके पर सजाया गया है। दर्शन के लिए 3 लाइन में व्यवस्था की गई है। इस साल के अंत में राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने 6 कमेटियां गठित की है। राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot, पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट, राजस्थान कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा सहित विभिन्न नेताओं को इनमें शामिल किया गया है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम.के. स्टालिन के बेटे उदयनिधि के सनातन बयान ने राजनीतिक गलियारों में सियासी भूचाल लाने का काम किया है। अब इस विवाद पर प्रधानमंत्री मोदी ने पहली बार चुप्पी तोड़ी है। मंत्रिपरिषद की बैठक में उन्होंने दो टूक कहा है कि उदयनिधि के बयान पर सही तरह से जवाब देना बहुत जरूरी है। इसके अलावा उनकी तरफ से इस बात पर भी जोर दिया गया है कि इंडिया बनाम भारत की जो डिबेट चल रही है उस पर खुलकर कुछ भी बोलने से मना किया है। कोटा में निजी बिजली कंपनी के खिलाफ पार्षद और लोगों ने प्रदर्शन करते हुए बिजली कंपनी के गोबरिया बावड़ी स्थित ऑफिस के मेन गेट पर ताला लगा दिया। अधिकारियों को बाहर निकाला और प्रदर्शन किया। पार्षद सुनील गौतम ने बताया कि महावीर नगर थर्ड समेत आसपास के इलाकों में आए दिन लाइट जाती रहती है। बिजली कटौती का कोई समय फिक्स नहीं है। 10-10 घंटे तक बिजली गुल रहती है। उमस का मौसम है, ऐसे में लोग परेशान हो जाते हैं। माध्यमिक विद्यालय में चल रहे इंदिरा गांधी स्मार्टफोन शिविर में लाभार्थियों की भीड़ उमड़ रही है। भीड़ से हो रही अव्यवस्था की शिकायत पर बुधवार को पिपलू की वर्षा शर्मा शिविर स्थल पर पहुंची, जहां पुलिसकर्मियों को लाभार्थियों को लाइन से खड़े नहीं रहने पर फटकार लगाई। एसडीएम ने अन्य जिम्मेदार अधिकारियों को भी लताड़ लगाते हुए व्यवस्था सुधारने के दिशा निर्देश दिए। पिपलू नायब तहसीलदार एवं पंचायत समिति पिपलू से एक सहायक विकास अधिकारी को पूरे समय कैंप में रहने के लिए निर्देशित किया। भीड़ को नियंत्रित रखने के लिए बैरिकेडिंग करते हुए पात्रता जांच काउंटर के लिए अलग से टेंट लगाकर व्यवस्था सुचारू करने के निर्देश दिए।
जिला अभिभाषक संघ अलवर की ओर से धरने के बाद वकीलों का 2 दिन से अनशन जारी है। बुधवार को दूसरे दिन भी वकील भूख हड़ताल पर रहे। अब वकीलों ने चेतावनी दी है कि उनकी मांगों पर गौर नहीं किया गया तो बड़ा आंदोलन किया जाएगा। अलवर बंद भी कराया जा सकता है। अभिभाषक संघ के प्रियांशु और अन्य वकीलों ने कहा कि मिनी सचिवालय में वकीलों को चैम्बर आवंटित किए जाएं। राजस्थान में मुख्यमंत्री बजट घोषणा की क्रियान्विति के तहत गांधी ग्राउंड में चल रही 6 दिवसीय जिला स्तरीय राजीव गांधी ग्रामीण एवं शहरी ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का समापन बुधवार को हुआ। उदयपुर जिला कलेक्टर अरविंद पोसवाल और मुख्य नोडल अधिकारी CEO जिला परिषद सलोनी खेमका के निर्देशन में आयोजित प्रतियोगिता में विभिन्न खेलों की विजेता टीमों और खिलाड़ियों को पुरस्कृत कर आगामी राज्य स्तरीय स्पर्धा के लिए शुभकामनाएं दी। राजस्थान प्रशासनिक सेवा के अधिकारी राजपाल सिंह ने बुधवार को बूंदी नगर परिषद के CEO का कार्यभार ग्रहण किया है। सिंह इससे पहले अतिरिक्त संभागीय आयुक्त कोटा के पद पर कार्यरत थे। RS 2003 batch के राजपाल सिंह को राजस्थान प्रशासनिक सेवा का लंबा अनुभव है। वे अब तक विभिन्न जिलों में विकास अधिकारी, उपखंड अधिकारी, अतिरिक्त जिला कलेक्टर सहित चूरू, पाली, नागौर और झुंझुनू में जिला परिषद CEO के पद पर रह चुके हैं। वे 23 जनवरी 2023 से अब तक अतिरिक्त संभागीय आयुक्त कोटा के पद पर कार्य कर रहे थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।